तरह से इसका नेक्स्ट पार्ट है, तो यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, बी, ठीक है ना। देखो यहाँ से यहाँ तक ये ट्वेल्व है और ये थ्री है यहाँ तक, ये सिक्स है यहाँ तक, ये देखिए इसकी जो ये है लेंथ, ठीक है ना, ये है कितनी फाइव, और ये इसका सिक्स दिया हुआ है, ये थ्री दिया हुआ है। तो इसने ना खुद नहीं डिवाइड किया हुआ इसको तीन पार्ट में, ये एक रेक्टेंगल हो गया, ये दूसरा रेक्टेंगल, ये तीसरा रेक्टेंगल। तो हम पहला ना इसकी डायमेंशंस <clears throat> निकालेंगे यहाँ से। तो ये दी हुई है हमें यहाँ से यहाँ से यहाँ तक सिक्स मीटर थ्री सेंटीमीटर, ठीक है ना, सिक्स सेंटीमीटर थ्री सेंटीमीटर। तो एक का तो निकल आएगा six centimetre into three centimetre से, है ना। तो बी का कैसे निकालेंगे, देखो बी का हमारे पास आ जाएगा कि ये देखो यहाँ तक कितनी थी, सिक्स थी, और ये यहाँ तक, ये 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 यहाँ तक कितनी ट्वेल्व है, और यहाँ तक ये सिक्स है, तो फिर ये कितनी बच जाएगी, ठीक है ना। इसका मतलब देखो ये भी सिक्स होगी, तो ये कितनी बच जाएगी, ट्वेल्व में से जब सिक्स जाएगा तो ये सिक्स मीटर हो जाएगी, ठीक है ना। अब बात आती है इसकी, देखो ये तो ब्रेथ आ गई, इसकी लेंथ क्या हो जाएगी यहाँ से यहाँ तक। इसने बोला है कि यहाँ से यहाँ तक कितना है, थ्री है, और ये लेंथ और ये लेंथ, ठीक है ना, तीन तीन हो जाएगी, थ्री और थ्री, तो फाइव और थ्री एट, तो यहाँ से इसकी लेंथ आ गई कितनी, एट। अब बात आती है इसकी, तो ये कितना हो जाएगा, ये सिक्स मीटर और थ्री सेंटीमीटर, सिक्स सेंटीमीटर और थ्री सेंटीमीटर पहले से ही है, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट देख लेते हैं इसका। तो यहाँ से ये फिगर दी हुई है, इसका area फाइंड आउट करना है। तो देखो इसका area किस तरह से निकालें। अब यहाँ पे क्या दिया हुआ है, ये जो है ना फाइव सेंटीमीटर है और ये वन सेंटीमीटर है, ठीक है ना। और ये यहाँ से जो ये डिस्टेंस बन रही है, ठीक है ना, ये डिस्टेंस, ये भी वन सेंटीमीटर इसने नीचे दिया हुआ है। तो हम क्या करेंगे, इनको ना ऐसे पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे, ठीक है ना, ऐसे कि यहाँ पे ये रेक्टेंगल बन रहे हैं इतने, ये रेक्टेंगल ए बन रहा है, ये बी बन रहा है, ये सी, ये डी और ये ई। तो इसका जो area होगा क्या हो जाएगा, ठीक है ना, इसका जो area हो जाएगा वो हो जाएगा, आप यहाँ पे राइट कर लेना area ऑफ ए, ठीक है ना, area ऑफ rectangle ए कितना हो जाएगा, five centimetre into one centimetre, ठीक है, five centimetre multiply one centimetre, तो ये हो जाएगा फाइव सेंटीमीटर स्क्वायर। इसी तरह से बी का निकालना, तो बी का कितना हो जाएगा, फोर सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। सी का निकालना, सी का कितना हो जाएगा, थ्री सेंटीमीटर स्क्वायर, क्योंकि थ्री इंटू वन आएगा, एक एक कम होते जा रहा है ना हर उसमें, ठीक है ना। डी का आ जाएगा यहाँ से कितना, one two three four five, ठीक है, डी का आ जाएगा यहाँ से, ये हो जाएगा टू सेंटीमीटर स्क्वायर, और ये ई का आ जाएगा यहाँ से वन सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है ना। तो area ऑफ फिगर क्या होगा, area ऑफ फिगर ये हो जाएगा हमारे पास, सभी रेक्टेंगल को क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे लिख देंगे area of rectangle A plus, सारे सारे लिखने पड़ेंगे आपको, ठीक है ना, area ऑफ rectangle बी, ठीक है ना, इस तरह से सी डी एंड ई, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा देखो फाइव सेंटीमीटर स्क्वायर प्लस के फोर सेंटीमीटर स्क्वायर प्लस के थ्री सेंटीमीटर स्क्वायर प्लस के टू सेंटीमीटर स्क्वायर प्लस के वन सेंटीमीटर स्क्वायर, तो कितना हो गया फाइव और फोर नाइन थ्री ट्वेल्व और टू फोर्टीन और वन फिफ्टीन, ठीक है ना। तो इसका area आ जाएगा फिफ्टीन सेंटीमीटर स्क्वायर।
इसी तरह से इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे ये डी पार्ट, डी पार्ट में आपको क्या करना है, ये भी इसी तरह से डिवाइड करना है, ठीक है ना। ये आप खुद से ट्राई करना। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, फाइंड द shaded area. इसमें shaded area बताना है आपको, क्या दिया हुआ है, ये दिया हुआ है, ठीक है ना। तो <clears throat> ये फिगर है, इसकी जो आउटर जो ये है हमारे पास, ठीक है ना, रेक्टेंगल, इसमें दो रेक्टेंगल बन रहे हैं हमारे पास। अगर हमें ये shaded area फाइंड आउट करना है, ठीक है ना, इस तरह से ये शेडेड पोर्शन है, बस इसका area बताना है कि ये कितना होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे इसकी जो आउटर रेक्टेंगल है ये क्या है, टेन सेंटीमीटर की वो है इसकी, और लेंथ है, और इसकी जो ब्रेथ है वो कितनी, एट सेंटीमीटर है। तो ये मुझे बताना है। तो इसका मतलब क्या है कि अगर मैं ये पार्ट यहाँ से निकाल दूँ ना, ठीक है ना, ये काट के अलग कर दूँ मैं यहाँ से, तो यही बचेगा मेरे पास, ठीक है ना। तो ये देखिए इसने बोला है कि जो इसकी ये मोटाई है ना, इस इसकी, ठीक है ना, जो ये पार्ट बचेगा इसकी हर जगह से कितनी है, ये है जीरो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, ठीक है ना। यहाँ भी जीरो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर है और यहाँ भी जीरो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर है और इधर भी ये जीरो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर है और यहाँ पे भी ये कितना है, जीरो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर है, ठीक है। तो मैं क्या करूँ, अगर इस आउटर रेक्टेंगल के area में से ये वाले रेक्टेंगल का area माइनस कर दूँ तो मेरे पास इसका area आ जाएगा, ठीक है ना। मैं इसको मान लेता हूँ ए बी सी डी, ठीक है ना, इसको मैं मान लेता हूँ E F G H, but उसके लिए मेरे पास इसकी क्या होनी चाहिए, डायमेंशंस होनी चाहिए, ये है नहीं, आउटर की तो है, तो इसकी डायमेंशंस निकाल लेते हैं। देखो ये क्या क्या आएगी, ये आएगी यहाँ से, देखो ये टेन सेंटीमीटर है तो इसकी कितनी हो जाएगी, अगर मैं इसकी यहाँ से आधा यहाँ से निकाल दूँ, आधा यहाँ से निकाल दूँ तो टोटल एक निकल जाएगा। तो टेन सेंटीमीटर में से वन सेंटीमीटर हो जाएगा नहीं, तो ये कितना आ जाएगा, टेन सेंटीमीटर में से वन सेंटीमीटर जाएगा तो ये हो जाएगा, देखो टेन सेंटीमीटर में से वन गया तो ये हो जाएगा नाइन सेंटीमीटर, ठीक है ना, हो गया। इसी तरह से इसमें, ठीक है, ये टोटल यहाँ से एट है और यहाँ से आधा यहाँ से निकल गया, आधा यहाँ से निकल गया, तो ये कितना बच जाएगा, सेवन सेंटीमीटर। तो कर लेते हैं इसको। देखो यहाँ से area ऑफ, यहाँ से ये निकाल लो आप पहले लेंथ, ठीक है ना, length of rectangle A B C D, ठीक है, ए बी सी डी की लेंथ कितनी है, टेन सेंटीमीटर है, और ब्रेथ कितनी है इसकी, इसकी जो ब्रेथ है वो है हमारे पास एट सेंटीमीटर, ठीक है। तो area कितना आ गया, इसका जो area है वो आ गया ten centimetre into eight centimetre, कितना हो जाएगा भाई, ये हो जाएगा एट्टी सेंटीमीटर स्क्वायर, है ना। अभी बात करते हैं हम किसकी, ये वाले रेक्टेंगल की। तो यहाँ पे length of rectangle E F G H, E F G H, तो ये कितनी हो जाएगी, ये देखो ये हो जाएगी टेन सेंटीमीटर में से मैं वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर दो बार माइनस कर देता हूँ, ठीक है ना, जीरो पॉइंट फाइव, तो जीरो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा नाइन सेंटीमीटर। इसी तरह से इसकी ब्रेथ आ जाएगी, ठीक है ना, breadth of E F G H. तो ये मैं एट सेंटीमीटर में से ठीक है ना, एट सेंटीमीटर से आधा यहाँ से माइनस कर दो, आधा यहाँ से, तो ये हो जाएगा जीरो पॉइंट फाइव और ये माइनस जीरो पॉइंट फाइव, ठीक है ना। कितना बच जाएगा, एक जाएगा तो यहाँ से बचेगा सेवन सेंटीमीटर। तो इसका area क्या हो जाएगा, इसका area हो जाएगा nine centimetre into seven centimetre, तो हो जाएगा सिक्सटी थ्री सेंटीमीटर स्क्वायर। तो area of shaded पोर्शन, तो area ऑफ से area of shaded portion, ठीक है ना। तो शेडेड पोर्शन का area कितना बचेगा आपके पास, area of area of rectangle E F G H, ये बचेगा area of rectangle E F G H A B C D, ठीक है ना। ए बी सी डी में से मैं निकाल दूं area of area of E F G H, ठीक है ना। तो जितना आएगा वो हमारा इसका।